April fourteen twenty twenty, जब Prime Minister Narendra Modi ने Lockdown को तीन मई तक एक्सटेंड करने की बात कही, उस दिन करीब दोपहर तीन बजे से migrant workers बांद्रा के शास्त्री नगर रेलवे स्टेशन पर इकट्ठा होने लगे और धीरे धीरे ये भीड़ तीन हज़ार तक की तादाद में बढ़ गई। जब मीडिया ने उनसे क्वेश्चंस पूछे तो उन्होंने बताया कि पच्चीस मार्च, जिस दिन से जनता curfew लागू किया गया था, तब से हम लोग अपने गांव में कैद थे। हम लोग तब से बिना खान पान के रह रहे हैं। जब हम सारे मजदूर लोगों ने मिलकर इसकी जांच की तो पता चला कि ऑन पेपर ये लिखा हुआ है कि हमें खाना पीना सप्लाई हो रहा है और हकीकत में हमें एक दिन का खाना तक नसीब नहीं हुआ। तब हमने फैसला किया कि चौदह अप्रैल को जैसे ही Lockdown खुलेगा हम लोग अपने अपने घर फिर से चले जाएंगे। लेकिन जब इस Lockdown को एक्सटेंड किया और हम भूख से मरे जा रहे थे, उस समय हम मजबूरन ट्रेन पकड़कर अपने घर जाने को लौटने के खातिर शास्त्री नगर के रेलवे स्टेशन पहुंचे। वहां जाकर हमें एक और झटका मिला कि पूरा ट्रांसपोर्ट सिस्टम ही बंद है। अब हमारे पास रास्ते पर आंदोलन करने के अलावा कोई और रास्ता नहीं है। Lockdown करके सरकार ने जो किया वो सच में काबिल तारीफ है और जिस तरह से इसे प्रोत्साहित किया जा रहा है, इस बीमारी को कंट्रोल करने का फिलहाल यही एक तरीका है। आइए जानते हैं वजहों को जिसके चलते वर्कर्स ने आंदोलन शुरू कर दिया। रीज़न नंबर वन, बिना किसी नोटिस पीरियड के Lockdown को पहले डालना और बढ़ाना। सरकार को कुछ घंटे की राहत रख एक नोटिस जारी करना चाहिए था, जिससे जिसको अपने घर जाना हो तो वो इस समय के दौरान जा सके। रीज़न नंबर टू, दोनों तरफ से सरकार का वेरिफिकेशन ना करना कि लोगों को खान पान मिल रहा है या नहीं। गवर्नमेंट को एक क्रॉस वेरिफिकेशन सिस्टम लागू करना चाहिए जिसमें वो देख सके कि लोगों के पास ज़रूरी खाना पीना पहुंच रहा है और उन्हें किसी भी दुविधा से ना गुजरना पड़े। Reason number three, transportation system को पूरी तरीके से बंद करना। सरकार को ट्रांसपोर्टेशन पूरी तरीके से बंद नहीं करना चाहिए था और ज़रूरत के मुताबिक ट्रांसपोर्ट को एक लिमिट में वर्किंग में रखना चाहिए था। तो इन्हीं सारी वजह ने अंजाम दिया बांद्रा के आंदोलन को। आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं और फ्यूचर में ऐसी ही खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए।